Hello students, maths class fifth, exercise 15.4. Question number first, construct angles of the following measures with the help of a protractor. हमने क्या करना है, एंगल्स कंस्ट्रक्ट करने हैं, मतलब हमने ये एंगल बनाने हैं जो नीचे दिए गए हैं। इन मेजर्स के एंगल बनाने हैं 45 डिग्री, 75 डिग्री, 60, 180, 120, ये जितने भी एंगल्स हमें नीचे दिए गए हैं हमने सभी एंगल कंस्ट्रक्ट करने हैं with the help of protractor. Protractor की हेल्प से हमने ये एंगल्स क्या करने हैं, कंस्ट्रक्ट करने हैं। हाँ जी, तो फर्स्ट का ए पार्ट हम यहाँ पे सोल्व करके आपको दिखाएंगे। 45 डिग्री, कितने डिग्री का एंगल हमने कंस्ट्रक्ट करना है, 45 डिग्री का। हाँ जी, तो यहाँ पे हम आपको करके दिखाएंगे। हम यहाँ पे एक लाइन ले लेते हैं, आप अपनी मर्जी से। ये क्या है, प्रोटेक्टर, ये डी है, डी की शेप में है, तो ये क्या है आपका प्रोटेक्टर। इसकी हेल्प से आप एक एंगल ड्रॉ करोगे 45 डिग्री का। तो हम यहाँ पे कोई भी एक अपनी मर्जी से लाइन ले लेते हैं। हाँ जी, हम ऐसे एक लाइन लेंगे, सीधी लाइन आपने लेनी है बिल्कुल। हाँ जी, ये डी की हेल्प से हमने या स्केल की हेल्प से कोई भी एक आप लाइन ले लो। यहाँ पे डार्क नहीं दिख रही है तो मैं आपको पेन के साथ करके दिखा देती हूँ। आप इसको पेंसिल के साथ ही सभी एंगल ड्रॉ करोगे अपनी नोटबुक में। मैं आपको पेन के साथ करके दिखा रही हूँ क्योंकि आपको पेंसिल से अच्छे से विजिबल नहीं होगा, इसलिए मैं पेन से करके दिखा रही हूँ, आप पेंसिल से करोगे। हाँ जी, तो हमने ये क्या ले ली, एक ए बी लाइन ले ली, यहाँ से लेके यहाँ तक एक ए बी लाइन सेगमेंट ले लिया हमने। यहाँ पे हम ए पे क्या बनाएंगे, ए पे मान लो हमने ए पे 45 डिग्री पे एंगल बनाना, आप कहीं पे बना सकते हो ए पे या बी पे। अगर हम ए पे बनाते हैं तो देखो हमने हमारी जो प्रोटेक्टर है उसको कैसे एडजस्ट करना है। जो ये एक ये लाइन दिख रही है आपको यहाँ पे, इसका बीच वाला पॉइंट, ये बीच वाला पॉइंट दिख रहा है डी के अंदर, इसको आप इस पॉइंट के साथ रखोगे, जो ये वाला पॉइंट है इस पॉइंट के साथ रखोगे इस टाइप से। हाँ जी, और ये बेस लाइन जो आपको डी के अंदर दिख रही है ये होती है बेस लाइन। अगर आप इधर एंगल बना रहे हो तो इस पॉइंट को यहाँ पे और इस बेस लाइन को, क्योंकि ये लाइन तब इधर हो जाएगी तो बेस लाइन को इसके साथ रखना है, यहाँ जीरो से शुरू होना है। अगर आप इधर वाली साइड इधर इस पॉइंट पे एंगल बना रहे हो तो इसको यहाँ पे रखोगे और इस बेस लाइन को जो डी के अंदर, ये देखो जो ये डी के अंदर बेस लाइन है, ये वाली लाइन, ये डी के अंदर जो बेस लाइन है इसको इस वाली लाइन के साथ आपने एडजस्ट करना है, बिल्कुल इसके साथ साथ, ऊपर नीचे नहीं होनी चाहिए, बिल्कुल इसके साथ साथ होनी चाहिए। इस पॉइंट पे हमने यहाँ पे रखा, सेंटर पॉइंट को हमने इसके बिल्कुल जहां से लाइन शुरू हो रही है वहां रखना है, और इसको जैसे ये है तो इसको आप ऐसे एडजस्ट इस लाइन के, देखो ये बीच में से दिख रही है हमें ये वाली लाइन, इसको ऐसे नहीं करना, हमने बिल्कुल इसको इस टाइप से एडजस्ट कर लेना है। हाँ जी, इस टाइप से बिल्कुल इसके साथ। देखो जो बेस लाइन डी जो प्रोटेक्टर के अंदर बेस लाइन है वो नीचे वाली हमारी लाइन सेगमेंट के बिल्कुल ही साथ साथ हमने इस लाइन को रखा है, और जो ये वाला पॉइंट हमने कहा जो स्टार्टिंग पॉइंट है उसको हमने इस लाइन के साथ रखा है। अब यहाँ पे हम जीरो, ये इस लाइन इस लाइन के साथ बेस लाइन हमारी मैच कर रही है, तो अब हम क्या करेंगे, यहाँ से हम ज़ीरो से शुरू होंगे। यहाँ से क्या शुरू होंगे? ज़ीरो से। इस लाइन के साथ हम ज़ीरो से शुरू होंगे और फोर्टी फाइव तक जाएँगे। फोर्टी फाइव डिग्री का एंगल बनाना है। Zero, ten, twenty, thirty, forty. Forty यहाँ पे फोर्टी हो गया, फिफ्टी ज़्यादा, फिफ्टी और फोर्टी के बीच में, यानी कि ये जो लंबी लाइन है, इसके सामने एक पॉइंट लगाओ आप, क्योंकि फोर्टी और फिफ्टी के बीच में आएगा फोर्टी फाइव। फोर्टी फाइव कहाँ होगा? फोर्टी और फिफ्टी के बीच में, यानी कि फोर्टी से आगे जो ये थोड़ा सा लंबी सी ये लाइन दिख रही है, ये छोटी है और ये थोड़ी इनसे लंबी है, यानी कि ये सेंटर है, इन दोनों का बीच है, तो बीच में क्या होगा? फोर्टी फाइव होगा। यहाँ पे हम एक छोटी सी डॉट लगा लेते हैं, इसके सामने हम यहाँ पे एक छोटी सी डॉट लगा लेते हैं। उसके बाद हम हमारे प्रोटेक्टर को उठा लेते हैं और इस पॉइंट से और इस पॉइंट को हम ज्वाइन कर देते हैं ए पॉइंट से, और इस जो जिस पॉइंट पे हमने 45 के सामने थोड़ा सा पॉइंट लगाया था हमने छोटा सा, उस पॉइंट को और ए पॉइंट को हम ज्वाइन कर देते हैं। तो ये सी पॉइंट हम मान लेते हैं कि ये कौन सा पॉइंट है, सी, और तो इस बीच में कौन सा एंगल बन गया, 45 डिग्री। तो angle B A C, angle B A C is equal to कितना आ गया, 45 डिग्री। हाँ जी, इस टाइप से आपने क्या करना है, एंगल कंस्ट्रक्ट करने हैं। आगे 75 डिग्री का एंगल हम आपको बना के दिखाते हैं यहाँ पे। हाँ जी, नेक्स्ट है फर्स्ट का बी पार्ट। फर्स्ट का बी पार्ट कितने डिग्री का एंगल आपने ड्रॉ करना है, 75 डिग्री। ऐसे ही हम यहाँ पे सेम ऐसे ही इसको करेंगे। एक लाइन हम यहाँ पे ले लेते हैं, एक लाइन सेगमेंट हमने यहाँ पे लिया। हाँ जी, इसको आप ए बी सी डी कोई भी नाम ले लो, ए बी लाइन सेगमेंट हमने लिया। अब हम, हम हमने यहाँ पे कंपास रखना है जो इसका बिल्कुल स्टार्टिंग पॉइंट है, ए लाइन सेगमेंट का बिल्कुल स्टार्टिंग पॉइंट है, वहां पे हमने कंपास के इस सेंटर पॉइंट को रखना है, यानी कि ये वाली लाइन है हमें उसे उस पॉइंट के साथ रखना है, ए पॉइंट के पास, बिल्कुल ऐसे। और जो ये वाली सेंटर लाइन है डी के अंदर, जो ये वाली लाइन होती है जो जीरो के पास जा रही है, डी के अंदर वो वाली लाइन जो जीरो के पास जा रही है उसको हम इस वाली लाइन सेगमेंट के साथ ज्वाइन करवाएंगे। उसकी बिल्कुल ऊपर होनी चाहिए, ना नीचे होनी चाहिए ना वो ऊपर, बिल्कुल उसके साथ साथ हम रखेंगे। जो डी के अंदर जीरो के पास सीधी लाइन जा रही है, बेस लाइन है, और उसको इस नीचे वाली लाइन सेगमेंट जो हमने ड्रॉ किया था, ए बी लाइन सेगमेंट लिया था, उस वाली लाइन के साथ हम रखेंगे। हाँ जी, इस टाइप से देखो, इसको थोड़ा सा ऊपर नीचे करके आपको दिखा रही हूँ। देखो ये नीचे वाली लाइन दिख रही है हमें इसके अंदर से, इसको ऐसे नहीं रखना, हमें इसको जीरो के साथ ऐसे रखना है, जीरो वाली लाइन के साथ। और ये वाली लाइन हमारी कहाँ होनी चाहिए, बिल्कुल ए के स्टार्टिंग पॉइंट पे। इस टाइप से आपने डी को एडजस्ट करना है। उसके बाद आप क्या करोगे, 75 डिग्री का आपने एंगल कंस्ट्रक्ट करना था, तो यहाँ से आप जीरो से शुरू हो गए, Zero, ten, twenty, thirty, forty, fifty, sixty, seventy. और ये एट्टी है, सेवेंटी फाइव कहाँ होगा? सेवेंटी और एट्टी के बिल्कुल बीच में। सेवेंटी फाइव डिग्री का एंगल कहाँ मिलेगा आपको? सेवेंटी और एट्टी के बिल्कुल बीच में, यानी कि ये वाली जो लंबी लाइन है वहां तक। इसके अंदर क्या होते हैं, जो ये छोटे छोटे आपको यहाँ पे दिए गए हैं, ये कितने होंगे? टेन होंगे, क्योंकि सेवेंटी और एट्टी के बीच में टेन आता है। तो इससे एक आगे लोगे तो seventy one, seventy two, seventy three, seventy four, seventy five. अगर आपने मान लो सेवेंटी थ्री डिग्री का एंगल ड्रॉ करना है तो आप यहाँ से इनको काउंट करोगे, यहाँ पे सेवेंटी है तो यहाँ पे seventy one, seventy two, seventy three, seventy four और ये है सेवेंटी फाइव। सेवेंटी फाइव वाला क्या है, थोड़ा सा बड़ा इन्होंने शो किया गया है बीच में है जो। हाँ जी, तो हमने सेवेंटी फाइव का बनाना है तो इसके सामने हम छोटा सा डॉट लगा लेते हैं। सेवेंटी फाइव डिग्री का एंगल बनाना था तो सेवेंटी फाइव जहाँ पे भी आ रहा है डी में, उसके सामने हमने क्या किया, छोटा सा डॉट लगा दिया। अब हम यहाँ से प्रोटेक्टर को हटाते हैं और ए पॉइंट से, ए पॉइंट से इस पॉइंट को हम ज्वाइन कर देते हैं। हाँ जी, हम इसको ए पॉइंट से ज्वाइन कर देंगे, इसको सी पॉइंट का नाम दे देते हैं। और ये एंगल कितने डिग्री का आया, सेवेंटी फाइव डिग्री, यानी कि angle B A C, B A C is equal to seventy five degree. आपने सभी एंगल्स को इसी टाइप से ड्रॉ करना है, one eighty degree, one twenty, seventy, ninety five, सभी एंगल को आपने इसी टाइप से प्रोटेक्टर की हेल्प से ड्रॉ करना है। हाँ जी, आगे देखो और second question, construct angle of the following measure using a protractor. इसमें भी आपने एंगल कंस्ट्रक्ट करने हैं with the help of protractor. First angle है फोर्टी डिग्री, तो हम ड्रॉ कर देंगे, जैसे हमने फोर्टी फाइव का किया है तो फोर्टी और फिफ्टी के बीच में लिया था, तो फोर्टी का तो हम डायरेक्ट ही सीधा ही हमें फोर्टी वाले पॉइंट के ऊपर पॉइंट लगा देंगे, फोर्टी जहाँ पे एंगल दिया गया है, और लाइन को ज्वाइन कर देंगे। Fifty, seventy five, one hundred five सभी आप एंगल ड्रॉ करोगे। आपको डी पार्ट में करके दिखा देती हूँ, वन हंड्रेड फाइव ये पार्ट सोल्व कर देते हैं सेकंड में से। हाँ जी, वन हंड्रेड फाइव का सेकंड का डी पार्ट one hundred five degree. हाँ जी, देखो यहाँ पे हम एक लाइन ले लेते हैं, लाइन ले, एक लाइन सेगमेंट ले लेते हैं यहाँ पे। हाँ जी, लाइन सेगमेंट ले लिया, ए बी या सी डी ले लो, पी क्यू ले लिया मान लो, अपनी मर्जी से कोई भी लाइन सेगमेंट पी क्यू। यहाँ से शुरू हो रहा है ये एक 105 डिग्री का एंगल बनाना है, तो हमने यहाँ पे ऐसे ही हमारे सेंटर पॉइंट को इसके साथ रखना है पी पॉइंट पे, और इसको इस लाइन को हमने यहाँ पे ज्वाइन करवाना है। हाँ जी, देखो इसको इसके साथ रख दिया हमने जीरो के साथ, ये देखो यहाँ जहाँ पे पी पॉइंट शुरू हो रहा है हमने वहां पे ये वाली लाइन रखनी है। जहां से पी पॉइंट बिल्कुल शुरू हो रहा है वहां पे हमने डी की प्रोटेक्टर की ये वाली लाइन रखनी है और ये जीरो जीरो जो जीरो डिग्री एंगल दिख रहा है आपको, ये लाइन दिख रही है जीरो वाली डी के अंदर, उसको नीचे वाली जो हमने बेस लाइन ड्रॉ करी थी उसको बिल्कुल उसके ऊपर ही होनी चाहिए, ये आगे पीछे नीचे नहीं होनी चाहिए। इस टाइप से आपने डी को अच्छे से रखना है। अगर आपने थोड़ी सी भी इसको टेढ़ा किया तो आ, आ, आपका एंगल गलत हो सकता है। हाँ जी, यहाँ जीरो आ रहा है तो यहाँ से जीरो से आप शुरू करोगे, जीरो से काउंट करना शुरू करोगे। आप गलती से 180 से काउंट करना, उल्टे काउंट करते नहीं जाओगे आप 180 से। आपने जगह जिस लाइन के साथ आपकी ज्वाइन हो रही है, अगर इधर वाली साइड लाइन आपकी इसके साथ आप ऐड कर रहे हो, यहाँ पे जीरो आ रहा है, जीरो डिग्री आ रहा है डी में, तो आप वहां से जीरो से शुरू होएगे। अगर वहां से आप वहां पे एंगल ड्रॉ कर रहे हो उस पॉइंट पे, तो ये लाइन ऐसे हो जाएगी, तो ये लाइन ऐसे हो जाएगी। आपको ये वाली लाइन यहाँ पे ज्वाइन करवानी पड़ेगी, इधर इधर वाली लाइन के साथ आपको ये लाइन ज्वाइन करवानी पड़ेगी, तो फिर आपका एंगल इधर बनेगा। इधर फिर आपने जीरो से ये वाली जीरो से शुरू होना है। हाँ जी, फिर इस वाली जीरो से शुरू होएगी। अब आपने कहाँ से शुरू होना है, यहाँ पे अगर आप डी को रखते हो तो इस टाइप से आपने यहाँ जीरो से स्टार्ट करोगे काउंट करना। 105 का बनाना है तो यहाँ पे 90, 100, जीरो से आप कई काउंट करते 100 और 110, इन दोनों के बीच में कितना बनेगा 105, यानी कि ये ये देखो आपको यहाँ पे बीच में 105। तो यहाँ पे आप हम एक पॉइंट लगा लेते हैं। यहाँ पे हमने एक छोटा सा पॉइंट ड्रॉ किया 105 के ऊपर। अब डी को हटा देते हैं और इस पॉइंट को हम ज्वाइन कर देते हैं। तो ये एंगल कितना बन गया 105 डिग्री। इस पॉइंट को आर का नाम दे दो तो ये एंगल कितना बन गया 105। तो angle Q P R is equal to 105 degree. तो इसी टाइप से आपने सभी एंगल को प्रोटेक्टर की हेल्प से ड्रॉ करना है। Thank you.